नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आप सबके लिए मैं बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आई हूँ। अप्रैल 2019 में वो कौन से पाँच फॉर्म है जो आपको भरने ही है और कब से भरे जा रहे हैं, सारा मैं आपको एक एक फॉर्म का डिटेल्स में बताऊँगी, कैसे कैसे आपको भरना है, क्या क्या प्रोसीजर होगा।
और एक बात ज़रूरी है कि हर क्वालिफिकेशन के लिए यहाँ पे अलग अलग वैकेंसीज निकाली जा रही है। टेंथ पास के लिए अलग है, ट्वेल्थ पास के लिए अलग, डिप्लोमा, डिग्री, आईटीआई सबके लिए अलग अलग वैकेंसीज निकल के आ रही है। तीन लाख ग्यारह हज़ार से ज़्यादा वैकेंसीज खाली है। डिटेल्स में बताऊंगी कैसे आपको भरना है, क्या क्या प्रोसीजर रहेगा। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, प्लस बेल बटन ज़रूर दबा लीजिए, इससे आपको फ्री में नोटिफिकेशंस आते रहेंगे जब भी मैं कोई नई जानकारी डालूंगी। चलिए अब बात कर लेते हैं रिक्रूटमेंट की, कौन-कौन सी न्यूज़ सामने आ चुकी है, डिटेल्स में मैं आपको बता देती हूँ। और आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको हर एक जानकारी सबसे पहले मिल जाया करती है, चाहे वो स्टडी नोट्स को लेके हो, चाहे गवर्नमेंट एग्जाम को लेकर हो। उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब डिटेल्स में बात करेंगे कौन-कौन से डिपार्टमेंट के लिए कितनी वैकेंसीज निकालने जा रहे हैं। सबसे पहले देखिए, सरकारी बैंकों में दो साल में करीब अस्सी हजार भर्तियां होने की संभावना। जी हाँ दोस्तों, सरकारी बैंकों में अस्सी हजार के करीब वैकेंसीज निकालने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अस्सी हजार के करीब भर्तियां होने जा रही है सरकारी बैंकों में। जो बच्चे वैकेंसीज की वेट कर रहे हैं कि हमने इस गवर्नमेंट एग्ज़ाम देना है, गवर्नमेंट बैंक के लिए एग्ज़ाम देना है, उनके लिए ये वाली खुशखबरी है। अगर आपने ग्रेजुएशन की हुई है या किसी अदर पोस्ट के लिए यहाँ पे होंगी, वो भी मैं आपको आफ्टर नोटिफिकेशन इसका बता पाऊंगी कि इसके लिए एग्जैक्ट क्वालिफिकेशन क्या रहेगी। वैसे मिनिमम ग्रेजुएशन ही रहती है। हाँ, सेल्स में होता है कि ट्वेल्थ पास के लिए एलिजिबिलिटी रहती है, लेकिन सेल्स में ये ज़्यादातर प्राइवेट बैंक्स में हायरिंग होती है। उसके बाद थर्ड नोटिस देखिए, दिल्ली पुलिस होगी और मजबूत, मिली इकतीस उन, इकतीस सौ उनतालीस पदों की स्वीकृति। आप सबने सुना होगा दिल्ली में बहुत ही ज़्यादा अपराध हो रहे हैं, तो दिल्ली पुलिस होगी और मजबूत, यहाँ पे बता दिया गया इकतीस सौ उनतालीस पदों पर यहाँ पे बताया भर्ती होगी। अब इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या रहेगी वो भी मैं आपको सारा बताऊंगी। यहाँ पे बता रखा है, देखिए, पुलिस के सभी रैंकों को मिलाकर कुल अट्ठासी हज़ार अट्ठासी हज़ार आठ सौ तेईस पद थे और यह स्वीकृति मिलने के बाद कुल पदों की संख्या इक्यानवे हज़ार नौ सौ छब्बीस पहुंच गई है। आप इसको न्यूज़पेपर की यहाँ पे आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेकर के पढ़ सकते हैं। उसके बाद रेलवे की सेफ्टी कैटेगरी में एक लाख पदों पर होगी भर्ती। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे बताया गया है कई दुर्घटनाओं के बाद भर्ती से रोक हटाने का लिया गया फैसला। मिस्टर पीयूष गोयल जो कि रेल मंत्री है, आप सबको पता होगा, उन्होंने ये अनाउंस कर दिया है कि सेफ्टी कैटेगरी में एक लाख पदों पर भर्ती होगी।
इसके अलावा
आपको पता है इसके अलावा रेलवे में ऑलरेडी वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं, दो लाख के करीब है, ग्रुप डी की है, एनटीपीसी की है। नेक्स्ट नोटिस देख लेते हैं।
पुलिस बलों में पाँच लाख भर्तियां, पुलिस बलों में पाँच लाख भर्तियां, ये जो आया है नोटिस यहाँ पे देखिए बताया गया है, ये आप पढ़ सकते हैं। इतने पद यहाँ पे खाली पड़े हुए हैं पाँच लाख दो हज़ार बाईस। और ये जो लोकेशन है उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, बिहार, कर्नाटक, गुजरात, तमिलनाडु, झारखंड, छत्तीसगढ़। उत्तर प्रदेश में तो भरे भी जा चुके हैं, दिसंबर के करीब भरे जा चुके थे और और भी वैकेंसीज यहाँ पे आएंगी। यहाँ पे देखिए बताया गया है जितने पदों को मंजूरी दी गई है, जितने पद खाली है, यहाँ पे आप कंपैरिजन करके देख लेना। बाकी जैसे ही इसकी ऑफिशियली नोटिस आएंगी वो भी बताऊंगी।
वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी एक होप हो कि ये वैकेंसीज आएंगी 2019 में। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी से जल्दी, जो भी वैकेंसीज आएंगी इसके भी जब नोटिस आएंगे वो भी मैं आपको वीडियो बना के बताऊँगी। Thanks for watching.